साथियों, देश के ग्रामिक शेत्रों में रहने वाले भाईयों और भाईयों का स्वास्त, हमारी सरकार की सबसे बड़ी प्राफ्विक्ताओं में सहीक रहा है। आपकी एक-एक आवशक्ता को समझते हुए, सरकार लगातार काम कर रही है। पहले टीका करण को लेकर इतनी दिकते होती थी, हमारी सरकार ने न सिर्फ टीकों की संख्या बढ़ाई, बल्कि दूर दनाज वाले छेत्रों में भी टीका करण अभियान को लेकर के गई। पहले गर्वबती महलाओं और नवजाद बच्चों में कूपोशन की बहुत जादा समझ्या थी, हमने पी-एम मात्रो मंदना योजना के माध्यम से सीधे महलाओं के बैंक खाते में पैसे ट्रांसफर करने शुरू किये, ताकि कूपोशन के खिलाब लड़ने में उसको मद पहले सोचालयों की क्या स्थिती थी ये भी आपको पता है, सोचालय नव होने से कितनी बिमारिया फैलती थी ये भी आपको पता है, हम बहुत गंबिरता से प्रयास कर रहे हैं कि गाउं के गरीब से गरीब को उत्तम स्वास्त सेवा मिले, इसके लिए अनेक प्रयास किये ज आ रहे हैं आयुश्मान भारत योजना भी गाउं के गरीबों के लिए बहुत बड़ी राहत बनकर उबरी है इसके तहट अब तक करीब करीब एक करोड़ गरीब मरीजों को अस्पताल में मुप्त इलाज मिल चुका है इस योजना ने ग्रामिन इलाकों में जहां अस्पतालों की कमी है वहां अस्पतालों के निर्मान में भी मदद की है सरकार द्वारा भी देश भर के गाउं में लगबग डेड़ लाख हेल्थ और वेलनेस सेंटर बनाने का काम तेजी से चल रहा है इन सेंटर्स में अनेक गंबीर बिमारियों के टेश की सुविधाय मुहया कराई जा रही है पहले से किया जा रहे इन प्रयासों ने हमारे गाउं को कोरोना के खिलाब लड़ाई में एहम भूमी का निभाने के लिए त्यार किया है मुझे विश्वास है कि आप सभी अपनी सामोही कोशिशों से अपनी एक जुटता से अपनी संकल प्रशक्ति से कोरोना को जरूर परास करेंगे